बिग बॉस के घर में सुंबुल तौकिर खां और प्रियंका चहर चौदरी को लेके आया बड़ा बयान इस बड़ी एक्ट्रेस का आखिर इस एक्ट्रेस ने क्या कुछ कहा इन दोनों कंटेश्टिंट को लेके और क्यों ऐसा कहते हुई नजर आई हैं कि सुंबुल तौकिर खां की भावी प्रियंका जो है वो बचाओ करते हुई नजर आई सुंबुल को और ये बहुत ही अच्छा गैस्चर था प्रियंका के तरब से सुंबुल के लिए चली आज के इस वीडियो में आपको भी बताते हैं कि आखिर क्या कुछ हुआ है और कौन सी वो एक्ट्रेस हैं जिन्होंने इस तरीके का स्टेटमेंट दिया है तो दरअसल ये एक्ट्रेस हैं गुम है किसी के प्यार में शुकी आईशा सिंग जो कि ये हमेशा से ही बिग बॉस को फॉलो करती रहती हैं और लगातार इन्होंने सपोर्ट भी दिखाया है सुम्बूल तौकिर खां जब जब भी फसी हैं हमेशा से सपोर्ट दिखाती हुई नजर आई हैं आईशा सिंग और इस बार भी आईशा सिंग ने सपोर्ट दिखाती हुए ये कहा कि जिस तरीके से प्यांका चहर चौधरी ने सपोर्ट किया है बढ़ चड़ के सुम्बूल का ये काबिले तारीव है दरवसल ये किस्सा है उस समय का जब सुम्बूल तौकिर खां और शालीन बानोड कीचन रूम में थे और शालिन बानोड एक तरफ से सुम्बूल से बात करने की कोशिश कर रहे थे और वही वक्त प्रियंका चहर चौधरी वहाँ पहुच कर शालिन को बीजी रखती है जिसके बाद प्रियंका और शालिन की जो दूरियां है वो और भी जादा बनी रहे क्योंकि अब सुम्बूल तौकिर खान नहीं चाहती है कि वो शालिन या टीना के ग्रूप में बैठें या उन दोनों से बात करें इसके अलावा शालिन बानोड अब भी चाहते हैं कि वो कही न कहीं से नजदी क्या बढ़ा है सुम्बूल तौकिर खान से जिसके चलते प्रिय लगातार फटकार मिल रही है लगातार लोग इनको ट्रोल कर रहे हैं यहां तक कि आईशा सिंग यहीं नहीं रुकी आईशा सिंग का ये कहना है कि अब फामान खान के पिक बॉस से निकलने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि सुम्बूल का गेम अब बहुत ज़्यादा स्ट स्क्राइब कीजिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाबाई